गुरू गुबिंद सिंग सहिव सचे पात्षा माराज जी दा एब बचन खै के सिख ने पूजा सिर्व एक आकाल पुर्ख वह गुरू जी दी करनी खै उस तों बाद इन्हें अभियास ग्यान अनपव अंदर दी सूज उख है परचा शब्द का के शब्द अभियास इसने करना खै के जदो कोई शब्द अपरचा करदा है शब्द अभियास करदा है ते उस दे जीवन अंदर शब्द अपनी पार्श कला वरतांदा है जिमें गुर्देव जी दे अमर्त बचन गुरुगरं सैविच ओ कई वार आपां विचारे ने खजूर के ने कोई इनसान थोड़ा जा समा गुरु दे शब्द दी विचार करके अभियास करके देखे उस दा फाल ए मिलेगा के शब्द दा गुर्बानी दा अभियास करनवाला उस साथ गुरु दे नेडेखो वेगा ते एवी सचाईख है जो खर वक्त गुरु दे शब्द दा अभियास करेगा उस इनसान दे गलेतों जमा दी फाई सदा दी कटी जाएगी तन गुरु अरजुंदे महराज जी दे अमृत बचनने हमारी प्यारी अमृत तारी एदे वेच्वी अभियास दा जिक्र कीता गया परचा शब्द का हमारी प्यारी अमृत तारी गुर निम्ख ना मनते तारी रे जेसनों सात्गुरु ने आख चमकन जितना समामी अपने मन तो दूर ने कीता परचा शब्द का उस शब्द दा परचा खमारी प्यारी अम्रत तारी गुर निम्खना मनते तारी रे दर्शन परशन सर्शन खरशन सात्गुरु ने चार शब्द कहे कि ने जेडा गुरु दी बानी दे शब्द दे दर्शन करे गुरु ने सपर्श करे दर्शन परशन सर्शन खरशन उन दो दाता मिलिया एक ता ओदी जिंदगी अंदर सुख ते दूसरा महराज कि ने ओदी जिंदगी दे अंदर रास आ जाएगा दर्शन परसन सरसन खर्शन रंग रंगी करतारी रे बाणी ता उस करतार दे रंग विच रंगी होई है नाल बचन किता खिन रम तू थोड़ा जै समाही गुरू की बाणी न जुड़के देख गुर गम तेरी पौँच गुरू तक बन जाएगी ते अगला शब्द कहे खार दम जे खार वेले तु शब्दा परचा करे शब्दा अवयास करे ते फिर महराज किदने नहे जम खार दम शब्दनू जपन वाला ओ कदी जमा दे करनू नही जानगा खमारी प्यारी अम्रत तारी गुर निमखना मंते तारी रे दर्शन परसन सरसन खरसन रंग रंगी कर तारी रे खेन रम गुर गम खार दम नहे जम हर कंट नान को उरहारी रे तन गुरु अरजुन सहीव किदने असी ता उस शब्दनू अपने गले दा खार बना लेया साड़े कंट दे विच गुरु दा शब्द परोता हुआ है देखो बानी विच बहुत हाई वार वार बानी दा अबयास करन दा जिकर अंदा है जिमें तन गुरु अमर दास महराज जी ने उस शब्द दे अबयास नू शब्द दे पर्चे नू ये शब्द के आवो सिक सत गुरु के प्यारे हो गावो सची बानी बानी तां गावो गुरु के री बानिया सिर बानी जिनको नदर कर्म खो वै खिर्दे तिना शमानी जे रोज शब्द दा पर्चा करेंगा रोज अबयास करेंगा उसनों गाएंगा पड़ेंगा ओश शबद परमातमा दी नदर हो जाए ते तेरे खिर्दे विच वास जाएगा ते जेस अंदर गुरू दा शबद वास जाए उस दी जिन्दगी अंदर जहर नगी उस दा जीवन अमरतना पर पूर हो जानाख है महराज जी दे बचन के आवो सिक सत गुरू के प्यारे हो गावो सची बानी बानी ता गावो गुरू केरी बानिया सिर बानी जिनको नदर कर्म हो वै खिर्दै तिना समानी पीवो अमरित सदा रोहारंग जपयो सार्ग पानी कहे नानक सदा गावो ए सची बानी मेरी बेंती का अबियास नल गौन दा सबंद जपन दा सबंद त्याउन दा सबंद महराज किदने सिखो उस गुरू दे शब्द दा अबियास करो हुण इस तो अगली मेरी एक बहुर बेंती जदो रोज रोज कोई शब्द दा अबियास करेगा परचा शब्द का रोज रोज शब्दनल परचा पाएगा ते उस अंदर शब्द बाणी कितना को असर करेगी एदा उतर तान गुरु हार्य सहीब जी ने बड़ा सोना देता उना दे अतिहास दी एक कटनाख है कि सत्गुरु गुरु हार्य सही महराज जी नो एक वरी कोई शिखाने बेंती किती सी किन्दने महराज असी रोज गुरु की बाणी पढ़ देखा शब्द पढ़ने है पर जो कोई शब्द दस्याख है वो साड़े अंदर निवस्या कि सानू शब्द अब्यास त्याग देना चाहीद है कि असी शब्द नू छाड़ देए महराज किन्ने नखी किन्ने जे ओ अंदर वस नी रिया असी उस मताबक अपने जीवन नू कमानी रखे ते फिर रोज रोज शब्द अब्यास करन दा लाब की एक उदरती ताउर ते बंदे दे मान विच उपजी जानदा है कि जे आउटपोट नहीं मेरा जीवन नहीं बान रहा ते फिर मेरे रोजदा अब्यास किसे मशीनी कामदी तरह ता नहीं को रहा महराज जी ने क्या नखी शब्द अपना कम करेगा उदास मत खो महराज के में ते तन गुरु खार्राई साहिब ने बड़ा सोना उतर दिता उस देनी कटना वापरी सिर्व एक छोटी जी एक बेंती खे उससे दिन हजूर बार निकले ने ते मी पह के खटे आ ते सूरज दिया किरना तरती दे उपर पहरिया ने ते की देख देने एक मिटी दा बरतन तुटा होया जिस दे टुकडे चाड़ी विच पहने ते उस दे विचो चमक आ रही है महराज सचे पादशा पुछ देने सिखो के आ पांडा जो टुट चुक है इस विच चमक क्यों पर टुटे विचो इस थिंदे दी चमक क्यों क्यों दी चमक क्यों पाया जानदा सी शब्द दा परचा मेरी बेंती समझेो कई वरी बंदा उदांस हो जाना है मैं एक होर बेंती करांगा शब्द अब्यासी दा ते पता ही उदो लगने जदो ए संसार नो अलविदा कहे के करतार दे कारनो जाना ए शब्द दा लाब की के महराज जी ने बचन किता ते से केंद ने महराज इस विच रोज रोज क्य हो पाया जानदाखे सत्गरु खासके कहन लगे के देखो पांड़ा ए मिटी दाखे खैवी नर जिंद साधी तरह एदे अंदर चेतना ने साधी तरह एदे अंदर जिंद ने पर इस पांडे विच रोज-रोज-रोज-जोज क्या हो पर पहे पएगया ओक्या रोज-रोज पहन दे नाहल , इस पांडे दे तोर अंदर राच गया आज देखो एस बरतन तुट चुक है, पर तुटन की भाव यूदवी इस पन्डे दिया ठीकरिया विचूं इस पन्डे दे टुकडिया दे विचूं उस पाए खुए रोज रोज पाए खुए क्यो दी चमक पन्डे टुटे विचों भी recession आ रही है प्यारो एवी ता रोज रोज दा अभियासग है रोज क्यो पांडे विच पहे ते टुटन तो बाद ओदा थिंदा ओदी चिकनाट पांडे तो बाहर हों दिये कि इनने गुरू के सिखो जिते रोज रोज शबद दा परचा शबद दा अबयास रोज रोज गुरू की बानी पड़ी जाएगी सचेवे इस तंदे बिनसंतो बाद भी उस शबद दा बख्षश उस शबद दी रहमत उस शबद दी ताकत इस आतमा दे नाल परमातमा दी दरगा तक जाएगी क्योंके रोज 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 शबद दा अबयास होए इस तो अगली में बिन्ती करा जदो कुई शबद अबयास करद है देखो उस दी जीवन विच उनों बहुत कुछ अपना कंट्रोल करना पहिंदा है क्योंने तरक्की खुंदी आतमक जीवन दी क्योंके इस सिर में संखेप जी बिन्ती करके अगे तुरने दिदार खाल से का देखो कदी इसी दुवाई लएने है डॉक्टर तो दुवाई लओ पामे कोई एलो पेथी लवे पामे कोई खौमो पेथी लवे पामे कोई आरियो वैद को दुवाई लए किसे वैद डॉक्टर को चले जाओ तकरीबन हर डॉक्टर दी एक गलसां जीए ओध्याई देन लग गया कहेगा इनना चीजान दा परखेज जरूर करें होँमपैधिवी लो ते ओभी ता कहे देने के दुवाई लेले पर यतन करें न इनना चीजान दा खान तो परखेज करें जे आपां किते माँलो ओप अमेडिसन लेने हैं ओभी डॉक्टर ता के दिन देने इंजेक्शन दवाई गोलियां इताँ असर करनियां जे एना चीजां दा परखेज करेंगा जे अर्यू वैद के ले लिए ओभी ता परखेज दस देने पर जे बंदा दवाई भी खाई जाए ते परखेज भी ना करे ते फिर ना वैद दा कसूर ना उस दवाई दा कसूर बंदे दे अपने रोज मरा जीवन दा करमा दा कसूर क्योंके जिड़ा परखेज क्या उस परखेज तो ता बचे ही नहीं जिनने शब्दा अभियास करने इस संत बाबा संगत सिंग जी कमालिये वाले मापुर्ख ओना ने जब जी सहब्दा टीका कर दिया न ओदे विचे कुछ गला कही है के जिनने सब तो पहली गल शब्दा अभियास करने वाला निंदिया सुनन तो ते निंदिया करन तो बचे नहीं ते अंदर असर नी होंदा साच एवे अंदर खेंड जान दा ए पहली गलों ना कही के जिसने शब्दा अभियास करने ओ किसे दी निंदिया करन दी दूर दी गल साच एवे किसे दी निंदिया सुन तो भी गुरेज करे क्योंके निंदिया सुन दे नाल भी किते खोई शबदा अबयास रास फली पूत नहीं कुंदा एता बानी ने बड़े सफ़ष्टी शबद कह क्योंके गल चली परचा शबद का ओ कहिंदे ने के तै नार क्या पुरान सुन की ना पुरान तार्मक गरंथ ने अठारा पुरान के एए इनसान तू पुरान पढ़े ने पुरान सुने ने पर मिन्यों एक गल्दास एस सब कुछ नू पढ़न दा तेरे ते असर की होया तैनर क्या पुरान सुन की ना अनपामनी पगत ना उपजी पूखे दान ना दीना काम ना बिशरे हो तु तर्म गरंत पढ़े पर काम दाता तेरी बिर्दी कटी ना क्रोध ने तेरा खेडा ना चुड़िया पार कार्णू देखन दी तेरी बिर्दी ना मरी ते की अब है आस्दा लाब होया देखो भी ता शब्द पढ़ रहे है तैनर क्या पुरान सुन की ना अनपामनी पगत ना उपजी पूखे दान ना दीना काम ना बिश्रियो क्रोध ना बिश्रियो लोब ना छूटियो देवा ते महराज आखर एनी सेवा कीती है ना चौकडा मारेया कहने लगे पर निंदा मुख तेनी छूटी नेफल पई सब सेवा जेड़ी एक पराई निंद्याख है मेरी बेंती समझे हो ते ए दोर एना चलदा पर है सच एवे निंद्याख सवाधी भी बड़ी लग दी करन वाले नो भी सवाधी लग दी सुन वाले नो भी रास एदे भी चूंदा है पहली बेंती जिनने अभिहास करने ओ निंद्याख करन तो घुरेज करे मैं किसे नो साच कहन तो पहला आपने अंदर चाती जरूर मारा जिदे बारे मैं साच दी व्याख्या कर रहे है कि मेरे जीवन भी साच खै जे नहीं ता मेरा ख्याले ओ एर्खा वास बोले कोई साथ दे शब्द भी कूड़ी बान के रह जांदे क्योंकि उ आपना ओखै मेरे बिंती एक निंदिया दूसरी शब्द अभिहास करनवाड़ा एर्खा तो घुरेज करे जिते एर्खा होवेगी सच एवेवेटे शब्द अभिहास करते है जेस बंदे प्रती एर्खा होवेगी ओदे फुरने शब्द अभियास विच भी बन लाग पहिंदे इस चाहिए ओँ अंदर नू तंग करदे उस तो अगेख है के तृष्णा मैं सिर्वे बेंती करें रोज मरा जिंद्गी चसी पढ़ने ओदे तो गुरेज करे सब तो वड़ी गल के शब्द अभियासी रब दे तुटिया होयां दी संगत तो गुरुज करे क्योंके ओदे अंदर नू खिंडा दे ओना दे फुरने सूलां दी तरह चुब दे एई कारण के महराज जी ने साकत दे जीवन नू एक तिक ही सूल नल तुलना दिती है के ने साकत बंदे दा जिन्दगी जीवन ता एक तिक ही सूल दी तरह है के जिमे ओ तुर्द है ओदे पैरावी सूल चुब दीए ओदे अंदर सूलां चुब दियाने ते जेडा बंदा साकत दी संगत करदा है कई वरी साकता दे बोल बंदे दे अंदर नो सूलां दी तरह चुब दे गुर्देव दे बचने के साकत हार साद ना जाने आ तिन अंतर खौमे कंडा खे चुजू चले चुबे दुख पामे जम काल सहें सेर डंडा खे मैं फिर बेंती करा के शब्दा अभिहास कोई वै गुर्व गुर्व शब्द जापदाख है ए परचाख है हर गालतू आपने गुरू नलसांजी का अनपव एदा एक मैकबित कह के इस तो अगे तुरनाम पाईशब के दिन दे देखो जड़ा शब्द खे ए सिख दे अंदर जड़ा अभिहास करदे दूजे नू एदी कीमत दा पता ने ए बड़ी सपष्ट गालख है के जो कुछ परमातमा दी नाम दी खेडे हर बंदा ओदी कदर नहीं जे जानदा ते कई वरी ऐसी यतन करने है के उना लोका नू आपां समझांदा यतन करिये समझांदी कोई सिमाख है अन अदकारी बंदे नू उपदेश देना वी कई वरी सच एवे अपने ली दुखदाई बान जानदा है आपां उसारू बिरती नल बोलने ओ कई वरी ओदे अर्थ वक्रे कर लाग बेंदा है कबीर सहीब ने अपनी रचना वीच एक बड़ा प्यारा बचन की आख है के ने जेकर कुटे दे कना वीच रोज कोई बंदा सिमर्तियां दा पाठ करे उस कुटे दे सुभा वीच तबदीली ने आ जाने साकत बंदे कोल तुसी खरी गुणा दी चर्चा करो साच एवे ओदे अंदर कोई तबदीली नखी उना एक बचन खोर क्या कहन लगे निमतियां जड़ा मेंचे रोज रोज कोल के तुसी शर्बत पाई जाओ साच एवे निमते पते ते ओदा फाल कदी भी रासवाला नी बनेगा कि ने साकत बंदा रब तो तुटा ओदे ने राम की बात मत करो मैंनों बख्ष देओ मैं बानी दी गल कर रहा अपने जीवन नों कमा हो उना दे पुवित्तर बचन ने कि कहा शवान को सिम्रत सुनाए कहा शाकत पै खरगुन गाहे राम राम रमे रम रही है साकत श्यों पूल ने कही है पूल ने कही है कबीर सहीव दे बचन कवा कहा कपूर चिराएं कहें बिशियर को दूद पी आएं अखीर वे चोकेंद ने अम्रित लेले नीम संचाई कैद कभीर उवा को सहज ना जाई ने मने अपना सब्दा की तबदील कर देना है देखो नाम दी कीमत गुरू गरंसाई विछ एक सलोक है माराजी दा के रतना केरी गुथली रतनी खोली आए एदा मतलब एवे के गुरू ने अपने नाम शबद रतना दा खजाना को लिया ते इस रतन दी कदर केवल ओ जान दा जिरा रतन दा वपारी होन मेरे वर गे बंदे नू गली विच्चो ढिग्या होया कीमती हीरा मिल जाए मेनू ओदी की कीमत मेरे लिए ता चमकदा होया एक निकाज या काचिदा टुकडा है महराज किन रतना केरी गुतली रतनी खोली आए वक्खर तैवन जा रहे हैं दुआ रही समाए जिन गुण पले नान का मानक वन जाशे जिनना दे कोल परमातमा दी बख्शिश दा गुण खै उन नाम रतन वन्ज दिन में क्वित कह के गितुरना पुछे आगिया जो शबदा परचा कर दे शबदा अभियास रोज कर दे किर्पा करके दसो ये शबद उना ते मेर की करेगा उना ने तिन बचन कहने कहने लगे शबदा अभियास उन वैगरू गुर्मन तरखे असी चार शबद चार अकर उचार ने चाओ अकरा है शबद आराम शबद आँ डाई अक्षर कही कहने दे सा उन मातरा नो बेच गेल लें दे उन प्रेम जड़ा शबदे वी टाई अकर मने आगे उन देखो जड़ोसी वैगरू शबद कहने है उन जटा वैसे बंदा त्यानल सुर्टनल जड़ो इदा अभियास करदा है कोई सज्जन मैं रात अर्ज की सवासानल करदेने पर शबदा अभियास किसे टांगनल भी कीता जाए ये व्यर्थ नहीं जे मेरी एक बेंतिक है हुन कई मेरी आप आँ कहने जगती मैं कह अर्ज करां गुर्बानी विछ न जे उकतिया जगतिया दी गाले चाल दी ते जगतिया ने सारे रबन उपा लें दे देखो जिकर ज़रूर है रसना ने जपो खिर्दे न जपो रोम रोम जपो पर किते ने कह भी एना कुछ सलेबस कर लेंगा ते नो मिल जाएगा साथ गुरू ने ता एतो तक शब्द वरते के दाती साहिब संदिया क्या चल लाए तिस नाल एक जगंदे नालें एक सुतिया दे उठाल उन सोना कुछ जगत थोड़ाह जगना ता मर्यादा है इशनान करना ता मर्यादा है शब्द अबयास करना ता मर्यादा है पर साचेवे सुते बंदेन उठाके दात मिल जए उन उपच्छिया जी केडी जगत उवरती वो कहनदा जगत ता पता कोई नहीं